Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूँ के बचे हुए आटे की एक बहुत ही टेस्टी सी और डिलीशियस सी रेसिपी, जिसे आप कभी भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनती है, साथ में ही बनाने का तरीका बिल्कुल ही नया है, जो आपको बहुत पसंद आएगा। आप इस रेसिपी को बच्चों के लिए भी दे सकते हैं tiffin बॉक्स में। तो चलिए देख लेते हैं कि आज की इस रेसिपी वीडियो को कैसे बनाया जाता है। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के लेफ़्ट ओवर आटा ले लिया है। तो इसे हम साइड में रखते हैं, चलते हैं आगे। यहाँ पे मैंने आधा कप काले चने को रात भर के लिए भिगो दिया था और ये अच्छे से अब फूल गए हैं। अब इसके बाद हमें लेना है एक ग्राइंडिंग जार और इसमें हम डाल देंगे सारे काले चने को। इन्हें मैंने अच्छे से दो तीन बार वॉश कर लिया है। साथ में ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा अदरक और एक से दो हरी मिर्च, जिससे रेसिपी का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और इसी के साथ यहाँ पे कुछ ऐड करेंगे थोड़ा सा फ्रेश धनिया। तो धनिए को इस तरह चाकू से आप काट के डाल दें, जिससे कि आराम से ये पिस जाए। और बस ढक्कन लगा के इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो स्टार्टिंग में हमें इसमें पानी वगैरह ऐड नहीं करना है फ्रेंड्स। अगर आपको ज़रूरत लगे तो सिर्फ एक या दो चम्मच ही पानी ऐड करें। तो यहाँ पे मैंने भी इसे एक चम्मच पानी डाल के अच्छे से पीस लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से ये पीस गया है। तो बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपका मिक्स है वो पतला नहीं होना चाहिए। उसके बाद एक बड़ा बाउल लेंगे और सभी को इसमें हम निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में ही थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, वन फोर चम्मच धनिया पाउडर, साथ में ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और उसी के साथ डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा गरम मसाला और साथ में ही डालेंगे थोड़ी सी हींग, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और हम इसे काले चने से बना रहे हैं तो आप इसमें हींग ज़रूर ऐड करें। इन्हें डालने के बाद सभी को अच्छे से यहाँ पे हमें करना है मिक्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारी स्टफिंग पूरी तरह से रेडी हो गई है। बस इसे उठा के अब साइड में रखते हैं, चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे हम लेंगे आटा और आटे के साथ ही यहाँ पे हम लेंगे एक चम्मच भर के कुकिंग ऑयल। दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए यहाँ पे हमें इसे मसलना है, क्योंकि ये आटा जो है वो बचा हुआ आटा है, इसमें मोयन वगैरह कुछ भी नहीं होता है, तो इसीलिए हम थोड़ा सा इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। अगर आपके आटे में नमक पहले से पड़ा हुआ है तो आप नमक ना डालें, अगर नहीं पड़ा हुआ है तो टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक ऐड कर दें। मैंने भी यहाँ पे नमक ऐड नहीं किया है क्योंकि इसमें पहले ही नमक ऐड है। उसके बाद हम छोटी-छोटी इसमें से लोइयाँ निकाल के तैयार कर लेंगे। जैसे कि हम पूरी वगैरह बनाते हैं उसी साइज़ की आपको लोइयाँ बना के तैयार कर लेनी है।
तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लोई बन के तैयार हो गई हैं और इसके बाद हम इन्हें छोटे छोटे साइज़ में बेल के तैयार कर लेंगे। जैसे कि पूरी बेलते हैं, बस उसी साइज़ में हमें इसे बेल के तैयार कर लेना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसे बेल के कर लिया है तैयार। उसके बाद हम एक चाकू लेंगे और इस तरह इन्हें किनारों से कट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह। उसके बाद जो हमारी पूरी है वो रेक्टेंगल शेप में बन के तैयार हो गई है। तो बस इसके बाद हमने जो स्टफिंग बना के रखी है उसे लेंगे और सेंटर में इसे रखेंगे और चम्मच से या फिर उंगली की मदद से आप इसे इस तरह फैला दीजिए। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा फ्रेंड्स, थोड़ी थोड़ी आपको जगह छोड़ देनी है। पूरी लोई पे मतलब पूरे आटे पे आपको इसे नहीं रखना है। और उसके बाद लेनी है एक चम्मच और इस तरह से चम्मच पे चिपका देंगे और इस तरह इसे रोल करते जाएँगे आगे की तरफ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह। और बस हाथों की मदद से थोड़ा सा इसे खींचते हुए दबा दें जिससे कि ये खुले ना। और आगे से भी और पीछे से भी दोनों साइड आपको इसी तरह हाथों की मदद से इसे प्रेस करते हुए चिपका देना है। देखिए फ्रेंड्स, बस इसी तरह हम सभी नाश्ते को पहले बना के तैयार कर लेंगे। और ये बहुत इजीली निकल भी जाता है फ्रेंड्स और बहुत इजीली बन के तैयार भी हो जाता है। तो चलिए एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ कि इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले आप इसे पूरी की तरह बेल लें और उसके बाद इसकी कटिंग कर लें। सेंटर में थोड़ी सी स्टफिंग रखें और इस तरह चम्मच को रखें और थोड़ा सा आटा इसके ऊपर चिपकाते हुए आगे की तरफ आप इसे रोल करते जाएं। देखिए इस तरह, और हाथों से दबाते जाएं। और फ्रेंड्स, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि इसे आपको टाइटली रोल करना है, लूज़ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। और इस तरह खींचते हुए इसे दबा दीजिए और इसी तरह आगे से और पीछे से दोनों साइड से हाथों की मदद से प्रेस करते हुए इसे बना के तैयार कर लीजिए। तो बस इसी तरह सभी को हम पहले बना के तैयार कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी को हमने इसी तरह बना के तैयार कर लिया है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने गैस पे रख दी है एक कढ़ाई और उसमें डाल दिया है एक से दो ग्लास भर के पानी। और आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत अच्छा उबाल आ गया है। उसके बाद हमने जो ये नाश्ता बना के रखा है इस तरह हम सभी को इसमें डाल देंगे। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना है फ्रेंड्स, जब पानी में बॉयल आ जाए तभी आप इसमें आटे की ये जो हमने शेप बना के रखी हैं उन्हें डालें। और डालने के बाद आपको इन्हें सात से आठ मिनट तक बहुत अच्छे से कुक करना है। ढक्कन लगा के आप इन्हें पका लीजिए और आप देखेंगे सात से आठ मिनट में कि बहुत अच्छे से कुक हो गई हैं। चाहें तो आप बीच-बीच में इन्हें पलट भी सकते हैं।
तो देखिए, ये तो बन के तैयार हो गई हैं और गैस की फ्लेम कर दी है मैंने बंद और इन्हें भी अब निकाल लिया है। और जब ये पूरी तरह से ठंडी हो जाएंगी तब इन्हें हम करेंगे रिमूव। तो यहाँ पे ये ठंडी हो गई हैं और इस तरह हम चम्मच को आगे की साइड खींचेंगे तो ये इजीली बाहर आ जाती हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको इन्हें निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से बाहर आ जाती हैं और आप देख सकते हैं कि इन्हें मैंने निकाल लिया है। और अब चाकू की मदद से इनके हम छोटे-छोटे पीस कट कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे दो पीसों में ही कट कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे इन्हें तीन पीस में डिवाइड कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही टेस्टी सा और बहुत ही हेल्दी सा हमारा नाश्ता बन के तैयार हो गया है। तो आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर आप इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से कुछ भी नहीं करना चाहते तो आप इन्हें ऐसे भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। पर आपके पास अगर चटनी अवेलेबल ना हो तो आप इस तरह इसमें थोड़ा सा तड़का लगा सकते हैं। और तड़का लगाने के लिए सबसे पहले डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, साथ में ही डालेंगे थोड़ी सी राई और उसी के साथ यहाँ डालेंगे सफ़ेद तिल। दोनों को अच्छे से चटकने देंगे और जब ये दोनों अच्छे से तड़क जाएं तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। अच्छे से सभी को मिक्स करेंगे और पैन में चारों तरफ फैला देंगे। उसके बाद जो हमने नाश्ता बना के रखा है सभी को इसमें डाल देंगे और अलट पलट के एक दो सेकंड के लिए इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनती है ये रेसिपी, तो एक बार आप ज़रूर बनाएं। बिल्कुल ज़ीरो ऑयल में बना के एंजॉय कर सकते हैं आप इस नाश्ते की रेसिपी को। साथ में ही बचे हुए गेहूं का ऐसा नाश्ता आपने आज तक कभी ना तो बनाया होगा और ना ही खाया होगा। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, साथ में बहुत हेल्दी भी है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्हें अच्छे से एक दो सेकंड के लिए मैंने फ्राई कर लिया है और उसके बाद हम इनके ऊपर डाल देंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और धनिया डालने के बाद दोबारा से इन्हें अच्छे से मिक्स करते हुए यहाँ पे आपको कुक करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें। आपके द्वारा वीडियो को लाइक करने से मुझे पता चलता है कि आपको मेरी रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही है या फिर नहीं। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगा करे तो उसे लाइक ज़रूर किया कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इनको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। तो इस तरह गर्मा गर्म आप इन्हें प्लेट में चाय के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर आप इन्हें विदाउट चटनी भी एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि इनके अंदर हमने बहुत ही टेस्टी सी यमी सी स्टफिंग भरी है तो ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, झटपट में हमने बचे हुए गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी नाश्ता बना के तैयार कर लिया, जो बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को बेहद पसंद आएगा।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ। और अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.